लवकुष क्रिकेट प्रीमियं लीग का हुआ समापन, राजनगर विधायक अरविंद पतेरिया ने किया टूर्नामेंट का समापन लवकुष नगर मेला ग्राउंड पर चल रहे 21 जन्वरी से लवकुष क्रिकेट प्रीमियं लीग का आज फाइनल मैच खेला गया जहाँ पर दर्शकों की खचाखच भीर देखने को मिली और कई हजार खेल प्रेमियों से चारों तरफ सिर्फ भीर ही भीर थी आज फाइनल मैच अबरार एलिविन और गिलोहा एलिविन की बीच 20-20 ओवा का मैच हुआ पहले खेलते हुए 19-20 में अबरार एलिविन 158 रन बना कर ओल आउट हो गई जबाब में उतरी गिलोहा एलिविन ने 19-20 में 6 विकेट से मैच जीत कर फाइनल अपने नाम किया वही आज के समापन कारेक्रम में मुख्याति थी रहे राजनगर विधायक अरविन्द पटेरिया ने मन्च से खेल और खिलारियों से जुड़ी तमाम बाते की और कहा कि लवकुषनगर में एक स्टेडियम का निर्मान होगा और स्टेडियम कोई ऐसा वेसा नहीं होगा प्रदेश तर का स्टेडियम बनवाया जाएगा वही अरविन्द पटेरिया ने विजेता और उपविजेता तीमों को ट्रॉफी और नदिनाम दिया गया आज टूर्नामेंट में आकर्शन का केंड रही बुंदेली चेयर गल्स जो मैच के दौरान चोके वचकों पर दांस कर लोगों का मनुरंजन करती रही और लोग दांस का लुफ्त उठा रहे थे समापन में मौजूद रहे राजनगर विधायक अर्विंद पतेरिया भाजपा के वरिष्ट नेता राकेश रिछारिया अप्पु राजा रागवेन रिछारिया रामु यादव मोनु यादव अरिमर्दन यादव मोहित बरानिया आज एमपायर रहे मकबूल खान और कल्लु खान कमेंटरी पर आज बंती तिवारी छोटु गुपता बारिश खान तो वही टूर्नामेंट प्रभारी कोसें खान थे तो वही टूर्नामेंट आयोजक मितिम रिछारिया ने सभी का आभार प्रकट किया राज इंडिया 18 के लिए व्यूरो रिपोर्ट छोटु खानलव कुष्णगर बना देना कि उसी जो अपन अच्छा एक एक चैडियम बनाएंगे तो इसनो लेविल का यह वरोज़ा करो आप लेविल के आयाएज आपको सब्सक्राइब हो बहुत अच्छा एक एकेडियम बनाएंगे और मैंने आजने शांसवक्र्टी से भी बात की है लापुष दिगर में, इस्पोर्स काफिक लेकर के वहां, लेकर के आएदिश, आप बजगर के पहतिस करोड कर इस्टेडियम बंबा जो, जो अब बजब देश में, मुश्कल से दस वार ने इस्टेडियम होगे, उस लेविट उस उसकर का स्टेडियम ख़लाओं में, चैंके बन पड़ेगा, यह मेरा धर है, आपने जो प्याद इसनी आफिर्वास मुझे दिया है, एक परिवार के सुझत जैसा, आप समय मेरे को प्याद दिया ते मानना, किस लव कुमिनर के विक्नाश के लिए प्रावस में लगा के पूरे मनयों योग से, जितना अपन पड़ेग और जितना मावल को उससे जादा देने का मैं प्याद करूगा